हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे से होंगे। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज फिर से छोटे-छोटे लेकिन काम के आइडियाज़ मैं आपके लिए लेके आई हूँ। तो आज मैं यूज़ करने वाली हूँ वेस्ट पुरानी टी शर्टों का, और इस तरीके से अगर आपके पास कोई थर्मस वगैरह, बोतल वगैरह है, अम्ब्रेला, तो बहुत सारे छोटे-छोटे आइडियाज़ हैं। आ, आप लोग हमेशा मुझसे पूछते हैं कि आ, आप इतने सारे आइडियाज़ कहाँ से लाते हैं। तो आधे से ज़्यादा जो मेरी वीडियोस होती हैं, जो आप लोगों ने मुझे कमेंट किए होते हैं ना, उन्हीं कमेंट में से देख के मैं वीडियोस बनाती हूँ। डेली के ना मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, क्योंकि बहुत सारी वीडियोस मैंने अपलोड करी हुई है, हर एक वीडियोस में मुझे कमेंट्स आते हैं। तो डेली के इतने सारे कमेंट्स होते हैं, तो उनमें से जो मुझे लगता है ना कि जल्दी बन सकता है, जिसका मेरे पास अवेलेबल मटेरियल होता है, सामान होता है, कपड़ा वगैरह होता है, तो वो आइडिया ना मैं पहले बना देती हूँ। लेकिन कमेंट्स में सभी के पढ़ती हूँ, कोशिश करती हूँ जितना जल्दी हो सके आपके कमेंट्स के अकॉर्डिंगली उनका रिप्लाई कर पाऊँ। तो आज भी कुछ ऐसे ही छोटे-छोटे आइडियाज़ के साथ मैं आज की वीडियो को लेके आई हूँ। आई होप आपको आज की वीडियो भी पसंद आएगी और कोई ना कोई आइडिया ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
ये वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आइडिया नंबर वन से। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ कपड़े का एक छोटा सा रेक्टेंगल पीस। तो देखिए कई बार आप मुझे कमेंट करते हैं कि आपका ना क्विल्ट अच्छे से नहीं होता। तो देखिए जब भी मैं क्विल्ट करती हूँ ना, तो जो राइस बैग है और नीचे वाली लाइनिंग है ना, वो हमेशा जो मेरा मेन वाला कपड़ा होता है ना, उससे थोड़ी सी एक्स्ट्रा लेती हूँ। तो देखिए जो ऊपर वाला कपड़ा है वो मैंने लिया है 12.5 इंच और ऐसे है 17 इंच, और नीचे वाले दो पीसेस मैंने थोड़े से बड़े लिए हैं, ताकि जब भी हम इस पे सिलाई लगाएँ और कुछ भी छोटा बड़ा हो ना, तो वो आराम से हमारा एडजस्ट हो जाए। तो देखिए एक्स्ट्रा मैंने कट कर लिया और अब हमारे पास ये एक रेक्टेंगल पीस आ गया। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ना चार इंच का आपको फोर इंच पे निशान लगाना है और उस निशान पे ना आपको इसे कट कर लेना है। यहाँ पे हम जिप लगाएँगे। जिप की सीधी तरफ अंदर की तरफ रखते हुए सिलाई लगाई। उसके बाद ना आपको बैठने वाली सिलाई लगानी है। सेम ऐसे ही इसे पलट के दूसरी तरफ रखना है, सिलाई लगानी है और उसके बाद ना आपको बैठने वाली सिलाई लगानी है। उसके बाद एक्स्ट्रा जिप यहाँ से हम इसे बराबर कर लेते हैं और ना हम इसे फोल्ड कर लेते हैं और साइड पे सिलाई लगा लेते हैं। तो रफ एजिस को ना हम साथ के साथ ही इसमें फिनिश करते रहेंगे। तो अब यहाँ पे ना नॉर्मल एक पट्टी लेंगे हम और पाइपिंग से ना इसे पूरा फिनिश कर लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए इस तरीके से ना दोनों तरफ सेंटर पॉइंट का निशान लगाना है और आपको ना इसे इस तरीके से ये जो हमारा जोड़ है ना, इसके साथ बिल्कुल ऐसे फ्लैट बिछा लेना है। ये देखिए ऐसे फोल्ड करना है और दोनों ना साइडों पे आपको ना इसके सिलाई लगा लेनी है, यहाँ पे ऊपर की तरफ और यहाँ पे नीचे की तरफ। उसके बाद ना हमें यहाँ पे कट लगाना है वन बाय वन इंच का। तो यहाँ से जो सिलाई है ना, देखिए सिलाई को छोड़ने के बाद आपको ऊपर की तरफ वन इंच लेना है।
ये देखिए एक बाय एक इंच का इस तरीके से लेना है सिलाई को छोड़ने के बाद। ये वाला निशान ना आपको चारों कॉर्नर्स पर लगाना है और उसके बाद ना इसे ना आपको इसी शेप में कट कर लेना है। तो चारों कॉर्नर्स ना हम इसी तरीके से कट कर लेंगे। चारों कॉर्नर कट करने के बाद ना चारों कॉर्नर को हमें स्टिच करना है। तो रफ एजिस को साथ के साथ ही हम फिनिश करते रहेंगे। तो पहले हम यहाँ पे दोनों तरफ से इसे फिनिश कर लेंगे। उसके बाद ना हमें चारों इसके कॉर्नर्स पर सिलाई लगानी है, देखिए इस तरीके से। तो चारों कॉर्नर्स को हम इसी तरीके से सिलेंगे ना तो हमारी ये शेप आ जाएगी। तो चारों कॉर्नर्स को आप इसी तरीके से सिलाई लगा लीजिए। सिलाई लगाने के बाद ना रफ एजिस को हम फिनिश कर लेंगे। तो साथ के साथ अगर आप रफ एजिस फिनिश करते रहे ना तो बाद में बहुत इजी हो जाते हैं। देखिए इस तरीके से इसे बनाना। तो देखिए पूरा फिनिश हो गया हमारा अंदर से। अब ना हम इसे सीधा कर लेते हैं और हम इसमें ना बेल्ट लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से यहाँ से ऊपर से हमारा स्क्वायर बन जाएगा और नीचे की तरफ से बॉटम भी बन जाएगा। वो जो हमने कट लगाया था ना वन बाय वन इंच का, उसकी वजह से। तो चलिए अब ना इसके लिए हैंडल रेडी कर लेते हैं। तो ये हमारा रेडी हो चुका है। दो मिनट इसे साइड पे रखते हैं और इसमें ना हम बेल्ट लगा लेंगे। तो बेल्ट लगाने के लिए ना मैंने यहाँ पे थ्री इंच और ऐसे लंबाई में ना मैंने अट्ठाईस इंच की बेल्ट ली है। अगर आप ये लंबी चाहे ना तो इस बेल्ट को लंबा भी ले सकते हैं। और मैंने यहाँ पे सिंपल बेल्ट ली है। आप इसमें जो एडजस्टर होते हैं ना, जैसे मैंने आपको स्कूल बैग में दिखाया था, वो एडजस्टर डाल के ना इस स्ट्रैप को एडजस्टेबल भी बना सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए जस्ट ना इसे साइडों पे रखना है दोनों कॉर्नर्स पर और ना बाहर से आपको सिलाई लगा लेनी है। तो ये बेल्ट आप अपने हिसाब से छोटी या बड़ी कर सकते हैं। तो देखिए दोनों तरफ से ना यहाँ पे हम इस पे सिलाई लगा लेंगे और हैंडल को अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली है, हैंडल को अटैच कर लिया है और ये हमारा कवर बनके रेडी हो चुका है। ये मैंने बनाया है मिल्टन की वन लीटर बोतल के थर्मस होता है ना, उसके लिए कवर बनाया है। देखिए तो बिल्कुल अच्छे से आराम से हमारी बोतल इसमें चली जाती है और ऊपर से देखिए यहाँ से फुल जिपर है तो आराम से देखिए इसमें जिप लग जाती है। ये देखिए तो प्यारा सा मिल्टन बोतल का वाटर कवर हमारा वन लीटर का बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप चाहें तो इसमें नॉर्मल जो वन लीटर वाली बोतल होती है वो रखना चाहते हैं वो भी रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थर्मस का कवर बना के रेडी कर लिया है। तो इस तरीके से ना छोटे बड़े साइज में आप अपने थर्मस के लिए कवर को बना सकते हैं।
तो किसी ने रिक्वेस्ट किया था, उनकी रिक्वेस्ट पे मैंने बनाया है। I hope आपको आइडिया पसंद आया होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो नेक्स्ट आइडिया में ना मैं इस तरीके से ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास ये वाला प्लास्टिक नहीं है ना तो आप कोरियर बैग्स होते हैं ना जो अमेज़न वाले, उसका प्लास्टिक भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कपड़े के दो पीसेस लिए हैं नाइन इंच और इसकी लंबाई है ट्वेंटी इंच। उसके बाद ये मैंने प्लास्टिक ले लिया। जैसे मैंने बोला आप कोरियर बैग का प्लास्टिक भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले ना इन दोनों पीसेस पे हम हल्की सी राउंड शेप दे देंगे ऊपर की तरफ से। तो लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों पे मैंने यहाँ पे इस तरीके से रखते हुए हल्की सी ऊपर की तरफ से राउंड शेप दे दी है। अब हमें क्या करना है, प्लास्टिक है ना जो ट्रांसपेरेंट, उसे ना हम इसके साथ पूरा ज्वाइन कर लेंगे। तो बीच में आपको सिलाई नहीं लगानी है, सिर्फ साइडों में हमें सिलाई लगानी है। तो प्लास्टिक को हमने यहाँ पे इंसर्ट कर लिया है। अब आपको क्या करना है ना, यहाँ पे सेंटर पॉइंट का निशान लगाना है और यहाँ पे ना हम एक हैंडल लगा लेंगे पकड़ने के लिए। तो ये मैंने लगाया है 12.5 इंच का और यहाँ पे ना सिलाई से हैंडल को अटैच कर लीजिए। उसके बाद हमने यहाँ पे जिप लेनी है। देखिए पूरा गोल घुमाते हुए एक जिप से ना हमारे यहाँ पे ये दो ऑर्गेनाइजर बन जाएंगे। तो जिप का एक पोर्शन मैं एक ऑर्गेनाइजर बनाने के लिए यूज करूंगी और एक को मैं संभाल के रख दूंगी, जब बाद में मुझे यूज इस्तेमाल करना होगा ना तब मैं उसका यूज कर लूंगी। और जिप को देखिए आपको इस तरीके से रखना है और गोल घुमाते हुए ना पूरे पे आपको इसके सिलाई लगा लेनी है। एक कॉर्नर से लेके देखिए पूरे दूसरे कॉर्नर तक सिलाई लगा लीजिए। उसके बाद ना आपको लेना है लाइनिंग वाला पीस और वो रखना है इसके ऊपर और फिर आपको सिलाई लगानी है। ऐसे सिलाई लगाने से ना बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारा ये बनके रेडी होगा। तो बिल्कुल ऊपर रखना है और पूरा ना इस पे हाफ इस तरफ हाफ इस तरफ सिलाई लगा लीजिए। सिलाई लगाने के बाद ना आप इसे सीधा कर लीजिए यहाँ से और हम ना इसमें एक्स्ट्रा जिप को कट करेंगे और इसमें ना रनर को इंसर्ट करेंगे। पहले बैठने वाली सिलाई लगा ली और उसके बाद अब यहाँ से हमें रनर को इस पे देखिए इंसर्ट कर लेना है। एक्स्ट्रा जिप को कट कर लेंगे थोड़ा सा बराबर करते हुए और उसके बाद ना यहाँ से रनर को डाल लेंगे। तो रनर हमने इंसर्ट कर लिया। अब नीचे ना बॉटम वाली तरफ से हमें इस पे सिलाई लगानी है देखिए। तो इसे इस तरीके से ना फ्लैट बिछाते हुए नीचे की तरफ ना हम इस पे सिलाई लगा लेंगे।
तो इसे ऐसे करना है और यहाँ पे सिलाई लगा लीजिए और एक्स्ट्रा जिप को कट करके ना रफ एजिस को सिंपल पट्टी से आप फिनिश कर लीजिए। फिर हमने बैक को सीधा कर लिया और ये ना अम्ब्रेला के लिए हमारा वाटरप्रूफ कवर देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसके अंदर हमने प्लास्टिक वाली शीट डाली है, तो आप इसे कहीं भी हैंग कर दीजिए, बिल्कुल धूल मिट्टी से आपका अम्ब्रेला गंदा नहीं होगा। तो वाटरप्रूफ बनाया है मैंने इसे। आ, तो ये फुली वाटरप्रूफ नहीं है क्योंकि इसमें जिप लगी है, वहाँ से थोड़ा पानी इसका निकलेगा, लेकिन फिर भी मैंने इसके अंदर प्लास्टिक डाला है तो एकदम से कोई भी सामान आपका बैग में होगा ना वो गीला नहीं होगा। तो प्यारा सा वाटरप्रूफ अम्ब्रेला का कवर हम यहाँ पे देखिए हमारा रेडी हो चुका है। तो छोटा सा आइडिया था, I hope आपको ये वाला आइडिया भी पसंद आया होगा। अब इसे कहीं भी हैंग कर दीजिए, बरसात के टाइम पे यूज कर सकते हैं और इसे as it is as a umbrella cover आप यूज कर सकते हैं। छोटा सा आइडिया था, I hope आपको पसंद आया होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। तो इस आइडिया में ना मैं यूज़ करने वाली हूँ पुरानी टी शर्ट का। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की टी शर्ट ली है। अगर आपके पास थोड़े बड़े साइज़ की टी शर्ट है ना तो ये आपका थोड़ा बड़े साइज़ का बनेगा। तो क्या होता है ना, हम जैसे कपड़े वगैरह रखते हैं, सर्दियाँ जैसे अब चली जाएंगी, गर्मियों के कपड़े रखेंगे तो कई बार ना चुन्नी वगैरह में बांध के रख देते हैं, तो उसके लिए ना ये आइडिया बहुत ही काम आने वाला है। तो एंड में इसका बहुत ही प्यारा ये ऑर्गेनाइजर मेरा बन के रेडी हुआ था। तो देखिए करना क्या है, इस तरीके से मैंने कट किया और नीचे की तरफ से ना सिलाई लगा ली उसे। सिलाई लगाने के बाद ना यहाँ दोनों कॉर्नर से ना हमें कट कर लेना है फोर बाय फोर इंच का। तो ये बनने के बाद ना मुझे भी नहीं पता था कि ये इतना अच्छा बन जाएगा और इसमें ना इतने सारे कपड़े आ जाएंगे। तो ये बहुत ही अच्छा मेरा ऑर्गेनाइजर बन के रेडी हुआ। तो जैसे हम चुन्नी वगैरह या ऐसे कपड़े बांध के रख देते हैं ना, तो उसकी जगह अगर आपके पास टी शर्ट्स हो ना तो आप ये वाला आइडिया ट्राई कर सकते हैं। करना कुछ नहीं है, नीचे से सिलाई लगा के ना देखिए हमें इस तरीके से इसका बेस बना लेना है। और उसके बाद क्या करना है ना, इसे सीधा करके ना ऊपर की तरफ से हमें ना इसमें डोरी डाल देनी है। तो यहाँ से नीचे की तरफ से ना हमारा मुड़ा हुआ ही होता है। ये देखिए हमारा कितना प्यारा यहाँ पे बेस बन गया इस तरीके से। और ऊपर की तरफ से ये जो मुड़ा हुआ है ना, तो हमें डोरी डालने के लिए अलग से बनाने की जरूरत नहीं है। यहाँ से ना साइड से हम थोड़ा सा इसे उधेड़ देंगे ना या छोटे-छोटे कट लगा लेंगे तो ना हमारा डोरी डालने के लिए बन जाएगा। तो मैंने थोड़ा सा इसे उधेड़ लिया तो यहाँ से ना दो कॉर्नर्स बन गए हमारे ना डोरी डालने के लिए। तो मेरे पास ना पुराना लोअर पड़ा था, उसकी ना मैंने यहाँ पे डोरी ले ली और इसी डोरी को ना मैं इसके अंदर डाल दूंगी। तो मतलब अलग से डोरी बनाने की भी जरूरत नहीं है, पुराना कोई लोअर हो ना उसकी डोरी आप निकाल लीजिए और इस तरीके से यूज कर लीजिए। तो ना हमें देखिए पूरा इसमें यहाँ पे बॉटम की तरफ इसके डाल देना है डोरी को, ये देखिए।
तो ये हमारी डोरी डल गई। अब यहाँ पे ना आप नॉट लगा लीजिए ताकि ना डोरी अंदर की तरफ ना चली जाए। उसके बाद क्या करना है ना, बेस पे ना ज़रूरी नहीं है आपको रखना, अगर आप रखना चाहते हैं एक ना कार्डबोर्ड रख सकते हैं इस तरीके से, जो भी आपका बेस का साइज बना है। तो बिल्कुल अच्छे से देखिए हमारा फिट हो गया। उसके बाद ना जितनी भी मेरी गुड़िया की टी शर्ट्स थी ना, टी शर्ट्स या जो भी कपड़े थे वो ना सारे मैं इसमें ऑर्गेनाइज करके रख दूंगी। ये देखिए, तो जब भी जैसे सर्दियाँ आप जाएंगी, गर्मियाँ जाएंगी ना, तो गर्मियों के जितने भी कपड़े होंगे अगर आप उन्हें स्टोर करके रखने हैं ना दीवान में, तो आप इस तरीके से ना ऑर्गेनाइजर्स बना के ना उसमें रख सकते हैं। ये देखिए, तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ ना इसमें कितने सारे कपड़े रखे मैंने। ये देखिए, मैं नीचे करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, मेरी बेटी की सारी टी शर्ट्स और ऑलमोस्ट उसके फ्रॉक्स वगैरह ना काफ़ी सारे कपड़े इसमें आ गए। तो इसी तरीके से मैं और भी बना लूँगी। और उसमें ना इसमें आप बाहर की तरफ एक चिट लगा दीजिए, नेम लगा के कि इसमें आपने सारी टी शर्ट्स रखी हैं। और अगर आपके पास बहुत सारी अलग-अलग साइज़ की टी शर्ट्स है ना, तो ये मैंने मीडियम साइज़ की टी शर्ट से बनाया है, फिर भी काफ़ी अच्छा साइज़ बना है। अगर आपके पास लार्ज साइज़ की, थोड़े बड़े साइज़ की टी शर्ट है ना, तो ये थोड़ा बड़े साइज़ का बन जाएगा। तो अब इसे दीवार में कहीं भी स्टोर करके रख दीजिए और बिल्कुल आराम से देखिए आपके ना कपड़े ऑर्गेनाइज हो जाएंगे। तो अब जैसे गर्मियाँ जाएंगी ना, तो गर्मियों के कपड़े रखने के लिए, सर्दियों के कपड़े रखने के लिए ना आप ये वाला आइडिया ट्राई कर सकते हैं। तो ये थे कुछ छोटे-छोटे आइडियाज़ जो मैंने आज आपके साथ शेयर किए। I hope आपको आज की वीडियो भी पसंद आई होगी और कोई ना कोई आइडिया तो ज़रूर पसंद आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी, कौन से वाला आइडिया सबसे अच्छा लगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.